राम लला की प्राणपतिश्चा के बाद जहाँ एक और आयोध्या में जश्नि के साथ साथ पूरी दुनिया में जश्नि मनाया जा रहा है तो वहीं एक दूसरी तस्वीर भी कानपुर्देहाद से निकल कर सामने आ रही है ये तस्वीर आपको राम में महौल में ढाल देगी क्योंकि एक लाख दियों के साथ जमीन पर जैश्री राम लिख कर लोगों को आनंदित करने वाली एक तस्वीर सामने आई है ये कानपुर्देहाद के जीनजक नगरपालिका में आयोजीत एक मैदान में ये कारक्रम किया गया है जहां पर छेत्री लोगों के साथ मिलकर एक शक्स ने एक लाख दिये जलाकर प्रभुश्री राम को समर्पित किया है हमारे साथ वो शक्स मौझूद है उनसे बात करेंगे कि आखिर एक लाख दिये का ये संकल्प क्या है क्या है त्रपाड़ी जी एक लाख दिये का संकल्प प्रभुश्री राम को समर्पित किया गया है कैसा आनंद महसूस कर रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है बहुत दिल खुश है प्रशन है सब कारिकरता प्रशन है बहुत उस्ता है यहां आप उपस्तित भील को देख सकते हैं कारिकरताओं को देख सकते हैं बहुत खुशी उनको मिल रही उनको लग रहा है कि मैं उध्यामी है चनपत की यह पहली तस्वीर है जहां पर एक लाख दिए एक साथ जलाए गए हैं एक छट के नीचे जिल रहे हैं तो कैसा महौल होगी आए इस समय यहाँ पर बगवान राम जी की करपा है उन्हीं कि हम लोग शेवक हैं व और बिल्कुल भी यह प्रतीत नहीं हो रहा है कि यह आयोध्या नगरी से कम है क्योंकि आयोध्या में जिस तरीके से प्रभु श्री राम के लिए घरगर दिये जराए जा रहे हैं ठीक उसी तरीके से अब देख लीजे कि जमीन पर भी प्रभु श्री राम का नाम लिख कर राम महाल में चीज़ें ढलती हुई नज़र आ रही हैं। सेकड़ो और हजारों लोगों में यहाँ पर उपस्तिती अपनी दर्ज कराई है। लोग यहाँ पर पहुंचकर श्री राम के लिए दिये जला रहे हैं। और देख सकते हैं लोगों में खासा उसा भी है। लोग यहाँ पर बहुत जादा संख्या में मौजूद हैं, सब तरफ भीड़ हैं और प्रभू राम को समर्पित करने वाली यह तस्वीर है जहाँ पर एक लाग दिये जला कर प्रभू श्री राम के चाड़ों में समर्पित किया गया है। कानपूर्देयाज से विकाज दिमान एबीपी लाइव हैं एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की